हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumareducation Clinic. आज हम बात करेंगे vertigo के बारे में, चक्कर क्यों आते हैं, उल्टी के साथ चक्कर आना, बॉडी का बैलेंस नहीं होना, अचानक ब्लैकआउट हो जाना, चलते चलते बॉडी का बैलेंस नहीं बना पाते लोग, तो ऐसा क्यों होता है? और माइग्रेन में और vertigo में, यानी माइग्रेन का जो प्रॉब्लम है और जो चक्कर आने की समस्या है उसमें क्या लिंक है और ये कैसे एक दूसरे को रिवर्सिबली कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं और प्रॉब्लम को बहुत ज़्यादा मतलब कॉम्प्लिकेटेड बनाने के साथ साथ कई बार एक कन्फ्यूजन भी क्रिएट करते हैं। देखा होगा कि आपने migraine, cervical pain, neck pain, stress के कारण जो headache है या फिर जो vertigo है, उसमें एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन होता है डायग्नोसिस के लेवल पे, डॉक्टर्स के लेवल पे भी कन्फ्यूजन होता है, पेशेंट के लेवल पे भी कन्फ्यूजन होता है और कई बार एक क्लियर कट डायग्नोसिस नहीं बन पाता है। बहुत सारे लोगों को देखा जाता है कि माइग्रेन में भी चक्कर आता है, माइग्रेन में भी ब्लैकआउट होता है, माइग्रेन में भी फॉगी हो जाता है और माइग्रेन के कारण भी कई बार आपको नेक में स्टिफनेस, शोल्डर्स में पेन और पूरा headache जो है वो उसका नेचर ही चेंज हो जाता है और दो तीन दिन तक कई बार चक्कर भी आते हैं, उल्टी भी आती है, फूड डाइजेस्ट नहीं होता, भूख नहीं लगती है, इवन स्लीपिंग डिस्टर्बेंस होता है। तो ये सारे सिम्टम्स कई बार मिक्स रूप में आपके सामने आते हैं या फिर आपको माइग्रेन पहले रह आ, रहा होता है, यानी आप माइग्रेन के पेशेंट होते हैं, नोन डायग्नोस्ड केस आपका माइग्रेन का होता है, लेकिन सेकंड स्टेज में या थर्ड स्टेज में आफ्टर सम ईयर देखते हैं कि माइग्रेन के जो पेन का एक तरीका था वो बदल गया है, वो अब दूसरी तरीके से दूसरे सिम्टम्स के साथ प्रेजेंट होता है, यानी अब नेक में पेन आता है, शोल्डर में स्टिफनेस आती है और अब वन साइडेड पेन ना आके आपको पूरे headache में भारीपन रहता है, स्टिफनेस रहती है और आपका जो कॉग्निटिव रिस्पॉन्स है वो स्लो हो जाता है, आपको नींद नहीं आती है, आपको चिड़चिड़ापन रहता है, आपको गुस्सा आता है, आपको वॉमिट की फीलिंग होती है लेकिन वॉमिट नहीं होती और आपकी भूख प्यास भी प्रभावित होती है। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस सेकंड स्टेज में देखे जाते हैं। माइग्रेन का जो पेन है एक टाइम के बाद वो अपना तरीका बदलता है, उसके सिम्टम्स चेंज होते हैं। लेकिन इसके साथ साथ vertigo जो प्रॉब्लम है वो माइग्रेन से प्रभावित होती है, माइग्रेन से पैदा होती है, ये बात ठीक है, लेकिन कुछ लोगों में vertigo होता है, माइग्रेन नहीं होता, और कुछ लोगों में ये दोनों प्रॉब्लम एक साथ भी आती हैं। तो vertigo को समझने के लिए हमें माइग्रेन को भी समझना होगा, सर्वाइकल को भी समझना होगा और जो स्ट्रेस के कारण हमें headache होता है उसको भी समझना होगा और बीपी को भी समझना होगा। सो ये सब अंडरलाइन रीज़न है। यदि माइग्रेन है तो आप vertigo को भी रूल आउट करना होगा, हाई ब्लड प्रेशर, Sleeping disturbance, migraine, depression, anxiety, neck pain, shoulder pain, ये आपको हर फील्ड में हर सिम्टम्स को एक एक करके समझना होगा और उसके बाद आपको एक डायग्नोसिस बनेगा जो vertigo का हो सकता है या माइग्रेन का हो सकता है। vertigo में आपको चक्कर आता है, जो आपके दो ड्रम हैं, जो बैलेंसिंग ड्रम हमें कह, कहते हैं जिन्हें, जो दोनों ईयर के पास हैं, उनका काम बॉडी को कोऑर्डिनेट करना होता है, बैलेंस करना होता है और डिफरेंट कंडीशन में हमें एक सपोर्ट देना होता है, अलर्टनेस देना होता है, तो वो स्लो हो जाता है। उसके कारण हमें वॉमिटिंग होती है, हमें चक्कर आता है। और चक्कर का सबसे बड़ा पार्ट ये रहता है कि सडन चक्कर आ जाता है। जब हम उठते हैं तब चक्कर आ जाता है, कई बारी हम जब वॉशरूम के लिए जाते हैं तब हमें चक्कर आता है, और सडन हम चेयर से खड़े होते हैं तो हमें चक्कर आता है, और कई बारी चलते चलते देखा गया है कि हमारा एकदम बैलेंस बिगड़ जाता है और हमें चक्कर आ जाता है। तो vertigo और माइग्रेन दोनों ही प्रॉब्लम्स को हमें एक कलेक्टिव वे में देखना होगा, दोनों के सिम्टम्स को देखना होगा और हमें दोनों के बारे में हिस्ट्री लेनी होगी। उसके बाद एक डायग्नोसिस बनेगा, वो माइग्रेन का हो सकता है, वो vertigo का हो सकता है। और यदि आपको vertigo के सिम्टम्स हैं या माइग्रेन के सिम्टम्स हैं और इस तरीके से सिम्टम्स आ रहे हैं, लाइक आपको सडन एक्यूट पेन होता है, चक्कर आता है, ब्लैकआउट होता है, वोमिटिंग होती है और आपका पेन मोर देन एट आवर्स बना रहता है और मंथ में ये रिपीटेडली तीन से चार बार होता है, तो फिर आपको फिजिशियन के पास जाने की ज़रूरत है, अपने सिम्टम्स को डॉक्टर से डिस्कस करने की ज़रूरत है और डॉक्टर के लेवल पे एक डायग्नोसिस बनेगा और उसके बाद आपको मेडिकल ट्रीटमेंट की सपोर्ट की ज़रूरत है along with the exercise and the life modification. Thank you very much and take care yourself.